जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको डेवलपर ऑप्शन के Tips & Tricks के बारे में बताऊंगा, जिससे आप बहुत सारे फीचर्स, एक्स्ट्रा हिडन फीचर्स जो है अप्लाई कर सकते हैं Realme and Oppo की डिवाइस में। ये फीचर्स दोस्तों Realme UI 1.0, 2.0 में भी अप्लाई आप कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगे चैनल को SBSCRIBE जरूर से कर लीजिएगा, bell icon को भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अबाउट फ़ोन में चले जाना है एंड यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको वर्जन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। बिल्ड नंबर पे आपको 5-6 बार टैप करना है, जिससे कि आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाए। यहाँ पे पहले से ही मेरा डेवलपर ऑप्शन जो है वो ऑन कर रखा है, इसलिए यहाँ पे इस टाइप का मैसेज आ रहा है। ऑन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग में चले जाना है एंड यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन मिलेगा, इसे भी आपको ऊपर से ऑन कर लेना है। अब यहाँ पे आपको दोस्तों बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। सबसे पहला फीचर है दोस्तों do not use lock screen वाला, इसे आपको यहाँ पे इनेबल करना है एंड यहाँ पे आपको पासवर्ड जो है आपके मोबाइल का वो डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे इसे आप जैसे ही इनेबल करते हो आप देख सकते हो डायरेक्टली मेरा मोबाइल जो है ओपन हो रहा है, कोई भी लॉक स्क्रीन पैटर्न लॉक यहाँ पे नहीं आ रहा है। अगर आपको फास्टली आपका मोबाइल ओपन करना है एंड आप चाहते हैं कि लॉक स्क्रीन मैगजीन आपके यहाँ पे बीच में ना आए तो आप इसे यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं। इसके बाद देख सकते हो आप यहाँ पे मैंने इसे डिसेबल कर दिया है तो लॉक स्क्रीन मैगजीन आ रहा है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे do not use lock screen को यूज़ कर सकते हैं। Secondly, keep screen on while charging. अगर आप चार्जिंग कर रहे हो अपने मोबाइल को और आप चाहते हो कि आप दूर से ही बैटरी देखते रहो कि कितने परसेंट यहाँ पे चार्ज हुई है, तो इस ऑप्शन को आप डेवलपर ऑप्शन से ऑन कर सकते हो, जिससे दोस्तों आपको डायरेक्टली दिखता रहेगा। एंड सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे नॉर्मल स्क्रीन ऑन नहीं रहती है, पावर सेविंग मोड पे ही स्क्रीन ऑन रहती है। तो यहाँ पे आप इसे टैप करके ऑन कर सकते हो और दूर से ही देख सकते हो कि आपके मोबाइल की बैटरी कितनी चार्ज हुई है। थर्ड में दोस्तों यहाँ पे आपको रनिंग सर्विस का ऑप्शन मिलता है। जैसे आपने विंडो में देखा होगा टास्क मैनेजर, जिसमें आपको सारी ऐप्स दिख जाती है। यहाँ पे दोस्तों रनिंग ऐप सर्विस में आपको system app and free RAM की जो कंडीशन है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगी, जिससे आप यहाँ पे ट्रेस कर सकते हो कि कौन सी ऐप कितना यहाँ पर रैम यूज़ कर रही है एंड इसे आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा फीचर है। एंड यहाँ पे अगर आप थ्री डॉट पे जाओगे तो सो कैच प्रोसेस भी दिखाएगा कि कितनी कैच प्रोसेस यहाँ पे हो रही है, जिससे कि रैम जो है कंज्यूम कर रहा है ये सिस्टम। तो यहाँ से आप ये सारी डिटेल पा सकते हो। नेक्स्ट फीचर है दोस्तों सिलेक्ट मोक लोकेशन ऐप। यहाँ पे दोस्तों बहुत सी सिचुएशन में ऐसा होता है कुछ वीडियोस जो हैं Youtube या अदर ऐप के हम देख नहीं पाते रीजन बाउंडेशन के कारण। यहाँ पे इस के, इस फीचर के थ्रू आप यहाँ पे एक ऐप जो है इंस्टॉल कर सकते हो। वैसे बहुत सारी ऐप प्ले स्टोर में अवेलेबल है। फेक जीपीएस लोकेशन ऐप जो है आप इंस्टॉल कर लोगे और यहाँ पे सिलेक्ट करोगे मोक लोकेशन में, तो यहाँ पे जो भी लोकेशन आप सिलेक्ट करोगे वो लोकेशन यहाँ पे इंडिट हो जाएगी एंड आप बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के, बिना किसी रीजन लॉक के आप जो सर्विस है उसे यूज़ कर पाओगे। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है मोक लोकेशन सेलेक्ट करने का।
इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो शो रिफ्रेश रेट का भी यहाँ पे ऑप्शन है। जैसे ही आप इसे ऑन करते हो यहाँ पे refresh rate 60 hertz, 90 hertz, 120 hertz जो भी आपके मोबाइल में रिफ्रेश रेट चल रहा है ऑन स्क्रीन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे आप देख सकते हो जैसे ही मैंने साइट में कन्वर्ट किया एकदम से यहाँ पे रिफ्रेश रेट जो है 60 हर्ट्ज़ हो गया है। एंड then again से मैं यहाँ पे अगर सेटिंग सेक्शन में जाता हूँ तो रिफ्रेश रेट जो है 90 हर्ट्ज़ हो जाता है। तो अगर आपको अपने मोबाइल का कंटिन्यू रिफ्रेश रेट चेक करना है तो इस वाले फंक्शन को आप ऑन करके रिफ्रेश रेट चेक कर सकते हो। अगला ऑप्शन है दोस्तों डिफ़ॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन का। अगर आप यूएसबी से डाटा शेयरिंग या फिर पीसी से यूएसबी का यूज़ ज़्यादा करते हो तो यहाँ पे आप अभी देख सकते हो नो डाटा ट्रांसफ़र पे सिलेक्टेड है। आप ऊपर वाला file transfer Android auto transfer पे सिलेक्ट कर दोगे तो जो आपको पॉपअप देखने को मिलता है यूएसबी सिलेक्ट करने के बाद, यूएसबी कनेक्ट करने के बाद, वो आपको डायरेक्टली नहीं देखने को मिलेगा और डायरेक्टली जो है आपका मोबाइल कनेक्ट हो जाएगा डिफ़ॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन से। नेक्स्ट फीचर में दोस्तों आप यहाँ पे अपने सिस्टम की जो एनिमेशन स्पीड है उससे यहाँ पे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट वन एक्स रहता है, आप अगर इससे पॉइंट फाइव एक्स या फिर उससे ज़्यादा करोगे तो यहाँ पे आप जो है फास्ट या स्लो वर्क कर सकते हो। जैसे आप देख सकते हो पॉइंट फाइव अगर मैं करता हूँ तो आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा फास्ट आपका मोबाइल लगने लगेगा। लेकिन दोस्तों आप अपने हिसाब से इसे कर सकते हो, बट रिकमेंड मैं ये करता हूँ कि वन एक्स पे ही रहने दीजिएगा तो बेटर रहेगा, क्योंकि यहाँ पे बैटरी कंज्यूम भी ज़्यादा होता है। अगला फीचर है दोस्तों force four X M S A A. इससे थ्रू दोस्तों अगर आप इससे ऑन करते हो तो क्वालिटी जो है ग्राफिक्स की गेमिंग में and open G L E S two point zero applications की वो काफ़ी ज़्यादा हद तक बढ़ जाती है। बट सबसे इसका जो लो बेनिफिट ये है कि यहाँ पे आपका जो बैटरी कंज्यूम है ज़्यादा होगा, बट स्मूथनेस और ग्राफिक्स जो है वो काफ़ी अच्छे ढंग से चलने लगेंगे। तो अगर आप इस टाइप के गेमिंग करते हो तो इसको जैसे ही आप ऑन करते हो तो गेमिंग काफ़ी बेहतर होगी, बट बैटरी उतनी भी ड्रेन होगी। तो यहाँ पे सोच समझ के ही इसे ऑन करिएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। यहाँ पे स्टैंडर्ड लिमिट में ही ऑटो सिलेक्टेड रहता है और फाइव ऐप्स जो है पीछे बैकग्राउंड में जो रनिंग होती रहती है उसे यहाँ पे वो ओपन करके रखता है। यहाँ पे अगर आप चाहो तो इसे नो लिमिट भी, भी कर सकते हो, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसी लिमिट भी दे सकते हो। इससे थ्रू दोस्तों ये होता है जैसे ही अगर आप कोई ऐप को बैकग्राउंड में रखते हो तो उसकी रनिंग प्रोसेस वहीं से स्टार्ट होती है अगर आप इसे सिलेक्ट करते हो। और अगर आप नो एक्सेस करोगे, नो लिमिट करोगे तो यहाँ पे अगेन से जब आप उस ऐप को ओपन करोगे तो वो वहीं से स्टार्ट होगी। जैसे आप देख सकते हो ब्राउजिंग में अगर कर रहा हूँ तो यहाँ पे अगर मैंने नो लिमिट रखा है तो ब्राउजिंग वहीं से स्टार्ट हो रही है। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप इसे नो लिमिट पे रखते हो तो आपकी जो करंट ऐप है उसमें काफ़ी अच्छे स्मूथ तरीके से ओपन वो होगी, बट बैकग्राउंड ऐप में थोड़ा सा यहाँ पे डिले आपको देखने को मिलेगा।
अगला ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे आपको मिलता है force activities to be resizeable. यहाँ पे दोस्तों एक्चुअल में हम स्प्लिट स्क्रीन का यूज़ करते हैं, बट कुछ ऐप ऐसी होती है जो स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट नहीं करती है। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे अगर आप फोर्सफुली स्प्लिट स्क्रीन का यूज़ करना चाहते हो तो सबसे पहले दोस्तों आपको इस जो फीचर है उसे ऑन करना होगा। देन उसके बाद आपको अपना मोबाइल रिस्टार्ट करना होगा एंड उसके बाद जो ऐप जो है स्प्लिट स्क्रीन सपोर्ट नहीं करती उसके बाद ये स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट करने लगेगी फोर्सफुली। बट ये प्रोसेस जो है फोर्सफुली होती है तो थोड़ा बहुत यहाँ पे लैग, ऐप क्रैश का इशू आपको देखने को ज़रूर से मिलेगा। तो ये थे दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा हिडन फीचर जो कि डेवलपर ऑप्शन के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर से पसंद आया होगा। घर पर रहिए, सेफ रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बोलते रहिए, वंदे मातरम।